Unacademy आपके लिए लेकर आया है mission batch SBI clerk 2021। आज ही सब्सक्राइब करें Unacademy प्लस पर और पाएं Ankush sir, Sakshi ma'am, Rahul sir, Sukesh sir और इंडिया के और भी कई top educators एक ही प्लेटफॉर्म पर। इन सभी एजुकेटर्स के साथ आपको मौका मिलेगा वीकली टेस्ट और उनकी एनालिसिस, कोर्स कंप्लीशन, प्री और मेंस की तैयारी और डिस्क्रिप्टिव एग्जाम की तैयारी में हिस्सा लेने का। अगर आप Bank Exams की तैयारी कर रहे हैं तो ये सही मौका है इस opportunity का लाभ उठाने का। 31 दिसंबर के बाद प्लस सब्सक्रिप्शन की फीस बढ़ा दी जाएगी। बिना किसी वक्त जाया किए सब्सक्राइब करें Unacademy प्लस पर और इस मौके का फ़ायदा उठाएं। Unacademy प्लस मेंबर को रेफरल कोड के माध्यम से किसी भी कोर्स पर मिलेगा 10% instant discount. Let's crack it. अगर आप फर्स्ट टाइम Unacademy पर आ रहे हैं तो यूज़ करें मेरा अनलॉक कोड जो कि है एग्री टेन, यहाँ पर दे रखा है। Enroll करें टेस्ट में फॉर फ्री और एक्सपीरियंस करें Unacademy प्लेटफॉर्म को। और यही नहीं, यदि आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेंगे तो इस कोड से आपको 10% इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा जो ऑलरेडी अप्लाइड होगा।
नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं Agri Mantra, changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RAEO और SADO एग्ज़ाम के टॉप 20 क्वेश्चनों के बारे में, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहें। Question number 1, weevil belongs to family. यहाँ पे वीविल की फैमिली के बारे में पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे हमारा आंसर होगा करकुलियोंडी। ये आपको याद रखना है, अच्छा क्वेश्चन है ये। फिर आगे हम बात करते हैं Raphanobrassica is obtained from cross between. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, रेफेन, Raphanus sativus cross Brassica oleracea. Next question है ADP to ATP change is called. तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? तो इसको हम कहते हैं फॉस्फोरिलेशन। ये भी आपको याद रखना है। फिर है स्टोमेटा ओपन एट नाइट, मतलब कि जो स्टोमेटा होते हैं वो रात में ही ओपन होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कैम। कैम प्लांट्स में स्टोमेटा नाइट में ओपन होते हैं। फिर है red lady is a variety of which of the following fruits. जो रेड लेडी एक किस्म है, एक वेराइटी है, तो कौन से फ्रूट्स की है? तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर है वो है पपाया। आपको इसको याद रखना है, रेड लेडी पपाया की एक वेराइटी है, एक किस्म है। फिर आगे बात करते हैं the P two O five content of basic slag. तो जो बेसिक स्लैग होता है उसमें फास्फोरस जो होता है वो 13 से 18% होता है, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा 14%। ये आपको याद रखना है, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। फिर है C N ratio of farm manure, तो इसका जो आंसर है वो है तीस रेशो वन।
फिर है Virachola isocrates is a pest of, तो बीराचोला आइसोक्रेट्स ये इसको अनार बटरफ्लाई हम कहते हैं, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा अनार। फिर आगे हम बात करते हैं the term third generation pesticide was given by. एक टर्म है थर्ड जनरेशन पेस्टिसाइड, कौन से साइंटिस्ट द्वारा दी गई है, यहाँ पे ये पूछा जा रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है विलियम्स ने ये इस टर्म को दिया था थर्ड जनरेशन पेस्टिसाइड को, और ये 1967 में दिया गया था। दोनों पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको इसको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है frozen semen is stored at, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा minus one ninety six degree Celsius. ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कई सारे एग्जामों में इसको पूछा गया है। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की, in a farm where income from one source is 50% और मोर फ्रॉम वन सोर्स, यानी कि यहाँ पे बात हो रही है कि अगर किसी एक ही सोर्स से 50% या उससे ज़्यादा हमको इनकम प्राप्त हो रही है तो उसको हम क्या बोलेंगे। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर है स्पेशलाइज्ड फार्मिंग। फिर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12, for safety requirements minimum length of feeding cut of thresher kept, मतलब कि जो, अ, कटर होता है, इसको कटर भी हम कह सकते हैं, जो कटर होता है थ्रेशर का, जहाँ से आप, अ, जो गाला, गाला देते हैं, गाला मतलब कि जो भी क्रॉप रहती है जहाँ, जहाँ से आप थ्रेशर में उसको डालते हैं, ह्यूमन सेफ्टी के लिए उसमें कितनी, अ, डिस्टेंस को आप दूरी रखना है ताकि आपको किसी प्रकार का कोई नुकसान ना हो आपकी जान को। ये एक एग्ज़ाम में आया हुआ क्वेश्चन है और ये मध्य प्रदेश के एग्ज़ाम में ही एग्रीकल्चर, अ, विभाग में ये क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। तो इसका जो आंसर जो व्यापम के द्वारा लिया गया था वो लिया गया था 90 सेंटीमीटर। ये एग्ज़ाम में पूछा था, इसको आपको याद रखना है, 90 सेंटीमीटर इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं, the concave clearance in a thresher can be adjusted by, ये भी व्यापम में एग्रीकल्चर सेक्शन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर है वो है राइजिंग और lowering the cylinder end is concave, ये भी इसका सही आंसर है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको याद रखना है, ये इंजीनियरिंग के क्वेश्चन है और ये एग्जाम में पूछे गए थे। फिर आगे हम बात करते हैं the inflation pressure in front tyre of tractor, मतलब कि जो ट्रैक्टर के अगले पहिए होते हैं उनमें जो दाब, दबाव होता है हवा का, वो पूछा गया है किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर में, ठीक है। तो एक चीज़ और आप इसको क्लियर कर लीजिए कि जो ट्रैक्टर के जो पहिए होते हैं, अगले और पिछले पहिए होते हैं, तो अगले पहिए में ज़्यादा दबाव होता है, साइज में भले ही छोटे होते हैं लेकिन उनमें जो प्रेशर होता है, एयर प्रेशर, वो ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू उनके जो पिछले टायर होते हैं उनकी कंपैरिजन में। तो यहाँ पे हम फ्रंट टायर की बात कर रहे हैं, अगले टायरों की बात कर रहे हैं, तो इसका जो आंसर है वो है 1.2 टू 2 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ये इसका राइट आंसर है।
जान लीजिए जो फ्रंट टायर होते हैं उनमें जो प्रेशर होता है वो होता है one point five to two two point five K G per centimetre square इनमें प्रेशर होता है फ्रंट में। और जो रियर वाले व्हील होते हैं, पुरान पिछले पहिए होते हैं, तो उनमें जो प्रेशर होता है वो point eight to one point five K G per centimetre square होता है। ये दोनों पॉइंट्स को याद कर लेना क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं। आगे बात करते हैं, when average product is decreasing, यानी कि जो आपका एपी है, एवरेज प्रोडक्ट है, वो डिक्रीज कर रहा है, what is the position of MP यानी मार्जिनल प्रोडक्ट की। तो यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा marginal product is less than average product. ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी याद रखना है। फिर बात करते हैं आविकालीन इज ब्रीड ऑफ. आविकालीन एक ब्रीड है जो कि सीप की ब्रीड है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको इसको याद रखना है। आगे बात करते हैं, which one of the following composite variety is not having opaque two gene, कि यहाँ पे या इनमें से कौन सी वैरायटी है जिसमें ओपेक टू जीन नहीं है या नहीं पाया जाता। तो जवाहर जो वैरायटी है उसमें ओपेक टू जीन नहीं पाया जाता। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। फिर आगे बढ़ते हैं, which of the following variety of banana need propping, मतलब कि जो यहाँ पे वैरायटी दे रखी है इनमें से कौन सी वैरायटी है या कौन सी किस्में हैं एक से ज़्यादा जिनको प्रॉपिंग की ज़रूरत होती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये भी एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एडीए के, एमपी के एडीए के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था। तो यहाँ पे इसका जो आंसर है वो है ग्रॉस मिचेल, राइट आंसर है और आपको इसको याद रखना है। एग्जाम में भी इसका आंसर ग्रॉस मिचेल ही लिया गया था। फिर आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की, mango has bearing habit which is. Mango में बियरिंग हैबिट है वो कैसी है, वो टर्मिनल टाइप की है। तो ये भी आपको याद रखना है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। The minimum isolation distance required for often cross pollinated crop, यानी कि ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप की यहाँ पे मिनिमम आइसोलेशन डिस्टेंस हमसे पूछी गई है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है 30 मीटर। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। अगर Agri Mantra चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और चाहें तो Agri Mantra के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।